हेलो गाइस, ये एनसीईआरटी क्लास 7th बुक है मैथ का। देखिए ये एक्सरसाइज 4.4 है। 4.4 का ये है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ई है। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि Munna subtract thrice the number of notebook he has from 50, he find the result to be 8। बोल रहा है ना कोई मुन्ना नाम का लड़का है, वो किसी नंबर का 3 गुना कर रहा है और 50 सब्ट्रैक्ट कर रहा है, तो देन फाइंड उसको रिजल्ट 8 मिल रहा है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग इसका इक्वेशन बनाएंगे। इक्वेशन कैसे बनेगा, तो पहले क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे। Let us assume that the number be x. कोई नंबर है उसको हम लोग एक्स मान ले रहे हैं, वो नंबर मालूम ही नहीं है इसलिए हम लोग उसको एक्स मान लेंगे। तो देखिए क्या करेंगे, तो यहाँ से बोल रहा है ना कि कोई नंबर है वो उसका थ्राइस, थ्राइस में 50 घटा देंगे तो ये 50 हो गया। 50 में से हम लोग थ्राइस, थ्राइस मतलब थ्री एक्स, थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो रिजल्ट जो हो रहा है वो 8 के इक्वल आ जा रहा है। तो यहाँ से हम लोग एक्स के वैल्यू निकल जाएगा। ये इक्वेशन हम लोग बन गया, माइनस थ्री एक्स है तो इधर इसको भेज देंगे माइनस थ्री एक्स को, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा 50 इक्वल टू 8 प्लस थ्री एक्स। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, ये 8 को इधर सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये प्लस एट है तो इधर जाएगा, ट्रांसफर होगा तो ये माइनस एट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 50 माइनस एट इक्वल टू थ्री एक्स। अब 50 में से 8 जब हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा 42, 42 इक्वल टू थ्री एक्स। देखिए यहाँ 3 से एक्स में मल्टीप्लाई है तो जब ये इधर जाएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू हो जाएगा 42 अपान 3। यहाँ से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, कितने बार में कैंसिल आउट होगा, तो ये हो जाएगा 14 बार में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये एक्स के वैल्यूज हम लोग निकाल लिए, तो ये हम लोग का राइट आंसर। देखिए कोई बंदा है, क्वेश्चन नंबर एफ देख रहे हैं, if Nehal thinks of a number, if she adds 19 to it and divide the sum by 5, she will get 8। बोल रहा है ना कि कोई नंबर है उसमें अगर 90 हम लोग ऐड कर दे रहे हैं, कोई नंबर है लेटेस्ट एज्यूम कर लेंगे वो नंबर एक्स है, एक्स में बोल रहा है 90 ऐड कर देंगे, ऐड करने के बाद से उसको क्या करना है, 5 से डिवाइड कर लेना है, तो आंसर जो प्राप्त हो रहा है विल गेट एट, 8 मिल रहा है। तो सबसे पहले इक्वेशन बना लेंगे, तो इक्वेशन बना ले रहे हैं हम लोग, तो इसका इक्वेशन बनाएंगे तो देखिए कैसे होगा। Let us assume that number be x है, तो एक्स हो गया, एक्स, एक्स में बोल रहा है कि ऐड कर दे रहे हैं, कितना 19, 19 ऐड हो गया। अब उसको बोल रहा है कि 5 से डिवाइड हो जा रहा है, सम को 5 से डिवाइड कर दिए तो ये सम हो गया एक्स प्लस 90, ये सम हो गया, इसको हम लोग 5 से डिवाइड कर दिए, ये 5 से डिवाइड हो गया तो जो गेट हो रहा है मतलब मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, 8 मिल रहा है। तो ये हम लोग का इक्वेशन बन गया। अब इसको सॉल्व करके एक्स के वैल्यूज निकाल लेंगे। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स प्लस 19 में डिवाइड है तो डिवाइड है तो जब ये इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x plus 19 equal to एट इंटू फाइव फोर्टी हो जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट हम मैं लिख दिया हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ से x प्लस नाइनटीन, नाइनटीन इसमें प्लस है तो इधर जब जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टी माइनस नाइनटी, तो ये जाएगा x equal to forty minus nineteen. तो यहाँ से में से नाइनटीन सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल ट्वेंटी वन हो जाएगा, ठीक है। This is our right answer. Next question देख ले रहे हैं हम लोग, जी देख ले रहे हैं। Anwar thinks of a number, Anwar कोई नंबर सोच रहा है, if he takes away seven from five by two of the number, कोई नंबर का फाइव बाई टू में से सेवन सब्ट्रैक्ट कर दे रहे हैं तो रिजल्ट जो आ रहा है ट्वेंटी थ्री आ रहा है। देख लीजिए इसमें भी let us assume that number be x, ठीक है। अब इसमें five by two of the number, तो five by two of the number करेंगे तो ये हो जाएगा five by two into x, तो ये हो जाएगा हम लोग का five by two x, five by two into x हो गया। अब देखिए क्या कर रहा है, अब कह रहा है इसमें से सेवन सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये इसमें से सेवन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ से five x upon two minus seven, तो ये बोल रहा है कि कितना आंसर मिल रहा है, रिजल्ट जो आ रहा है ट्वेंटी थ्री आ रहा है, ठीक है। ये इक्वेशन बन गया, इक्वेशन बन गया। अब हम लोग इसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, ये माइनस सेवन है तो इसको इधर ट्रांसफर कर देंगे तो ये हो जाएगा five x upon two equal to twenty three और प्लस सेवन, ये मिलके हो जाएगा थर्टी। तो यहाँ से देखिए फाइव एक्स में टू से डिवाइड है, तो जब ये टू से डिवाइड है तो इसको इधर हम लोग भेजेंगे तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा five x equal to thirty into two, तो ये हो जाएगा five x equal to sixty, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी अपन फाइव, ये सिक्सटी अपन फाइव फाइव से डिवाइड हो जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टीन, तो ये हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा।